न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे इस विषय पे नहीं कि हमें पेपर बैलेट पे वापस जाना चाहिए, पर सिर्फ इस विषय पे अगर ईवीएम इस्तेमाल होता तो election commission की क्या जिम्मेदारी है जनता के प्रति और विपक्ष दलों के प्रति, क्योंकि यह बात बार बार आ रही है कि बहुत सारे चीज election commission ये तो बता नहीं रही है, और जब सवाल उठता है और कोर्ट में भी ये विषय आती है तो election commission का कहना है हम इस पे हम इसके बारे में जिम्मेदारी नहीं लेंगे, ये तो विपक्ष और जो दल जीता है उन दोनों के बीच में है, ये इनकी कोर्ट में भी election commission ये स्टैंड ले रही है। इस बात पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ है रवि नायर, जो इस विष-, इस विषय पे काफ़ी दिन से लिखते रहे हैं, वेंकटेश जो election commission के बारे में और, अ, जो ईवीएम्स बनाते हैं, मशीन जो बनाते हैं, इसके बारे में RTI दा, दाखिल कर चुके हैं, और बप्पा सिन्हा जो कंप्यूटर इंजीनियर है जिसे कहते हैं, और इन, इस, इस विषय पे काफ़ी अध्ययन किए हुए हैं। रवि, आपसे शुरू करते हैं। लोग, काफ़ी लोग इस बात कहना चाहते हैं कि हमें पेपर बैलेट पे वापस जाना चाहिए। अगर हम इस लाइन पे नहीं जाते हैं, ये सवाल आपके पूछ, आपसे पूछे कि election commission कैसे इस शक को दूर कर सकती है ईवीएम के प्रति जो काफ़ी लोग रख रहे हैं, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
The first thing is election commission is not transparent. The more that exactly, the more they are transparent, it'll it'll give more confidence into it's not only into the process.
पारदर्शिता नहीं है election commission में।
So the first the first thing is that the, the candidate who lost the election should actually feel that confidence this election was conducted in a fair and free manner without any interference from any angle in any way, technically or otherwise. And he should feel that it was the public mandate, he lost it. It's just not happening.
Venkatesh, आपने कुछ, अ, पहले RTI फाइल किए हुए हैं सीएल और ईसीएल के ऊपर, ख़ास तौर से जो ईवीएम मशीनरी की और उसको तैनात करने के बारे में, और आपने कहा है कि इस पे पारदर्शिता नहीं है, तो क्या सवाल आपके सामने रहा?
जी। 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 तो मेरा पहला जो RTI के तहत जानकारी मांगने की प्रक्रिया जो हुई वो लोकसभा चुनाव के पहले की बात है कि <clears throat> जो
जो हम न्यूज़ क्लिक पे भी चर्चा कर चुके हैं,
जी चर्चा कर कर चुके हैं, उसमें मामूली सी बात ये है कि ईवीएम के तकनीकी मामलों को देखकर उनको जांच कर विश्वसनीयता बढ़ाने के लिए जिस कमेटी को जिम्मेदारी दी गई थी तो उनके द्वारा दिए गए अलग अलग रिपोर्ट्स, उन हाँ इंदिरेशन कमेटी की है, उससे पहले एक और जन थे और बाद में अभी जो professor D T Shahani committee जो आई है तो
इंद्रसेन कमेटी जिस पे एक
That's the latest.
हाँ वो लेटेस्ट है बिल्कुल।
इससे पहले एक और था 2013 में बाहर नहीं आया वो।
लेकिन हाँ हाँ तो वो रिपोर्ट्स मैंने मांगे थे तो उसके कॉपीज़ तो उन्होंने दे दिया। उसके तहत ये पता चला कि जो बार बार चुनाव आयोग ये कहते आ रही आ, आ रही है कि ईवीएम्स में जो इस्तेमाल किए जाने वाले माइक्रोचिप जो हैं उन पर एक बार यदि आपने इलेक्शन के मतों को किस तरह से रिकॉर्ड करना है उसका प्रोग्राम एक बार डाल दिया तो फिर उसके ऊपर और कुछ बदलाव नहीं कर सकते, हटाया नहीं जा सकता और एक तरह से वो कंपनी जो उसको बनाती है वो खुद उसको पढ़ भी नहीं पाएगी। लेकिन जब तकनीकी समितियों के रिपोर्ट्स को हम लोगों ने कमीशन चुनाव आयोग के द्वारा उसको प्राप्त करके उनको पढ़ना शुरू किया तो स्वयं उसमें लिखा हुआ था कि एक तो लोगों में इस ईवीएम के प्रति विश्वसनीयता बढ़ाने के लिए एक कार्य करना होगा, वो ये है कि जो माइक्रोचिप में जो सॉफ्टवेयर जो लगता है इलेक्शन के प्रणाली को चलाने के लिए तो उसकी जांच होनी चाहिए। ये देखने के लिए कहीं उसमें कोई मैलवेयर नहीं आया हो, कोई ट्रोजन नहीं बैठाया गया हो, और फिर उसको एक रेफरेंस सॉफ्टवेयर जो इनके पास जो ऑलरेडी मौजूद होता है उससे उसको कंपेयर करना है ताकि ये विश्वसनीयता हो जाए कि दोनों एक ही हैं, एक ही प्रकार के हैं और उनमें कोई तब्दीली नहीं की गई है और किसी तरह का टैम्परिंग नहीं हुआ है। तो इसी से पता चलता है कि आपका जो माइक्रोचिप है वो वन टाइम प्रोग्रामेबल है नहीं। दूसरी बात, मतों को रिकॉर्ड करने के लिए यही जांच समिति ने बताया कि जिस वक्त वक्त उस बैलेट यूनिट में या कंट्रोल यूनिट में जो बटन दबाई जाएगी उसका तारीख और उसका समय दोनों का उस माइक्रोचिप में रिकॉर्ड होना ज़रूरी है ताकि ये पता चले कि कौन कौन सा बटन कब कब दबा। तो इससे और वो कहाँ रिकॉर्ड होता है, वो उसी माइक्रोचिप में होता है। तो इसके आधार पे भी पता चलता है कि वो वन टाइम प्रोग्रामेबल हो ही नहीं सकता, बार बार उस पर लिखा जा सकता है। फिर दूसरी बात, जो उसकी मेमोरी में रिकॉर्ड की जाती है इलेक्शन रिजल्ट्स की किस उम्मीदवार के प्रति कितने वोट पड़े, उन सारे जो दाखिलाती हैं उनको चुनाव के प्रक्रिया के ख़त्म होने के बाद यदि कोई चुनाव याचिका हाई कोर्ट में दायर नहीं किया गया है तो उनको इरेज भी किया जा सकता है। तो इरेज कहाँ करेंगे, वो भी माइक्रोचिप में करेंगे। तो ये सारे काम अगर माइक्रोचिप कर रही है तो उसको वन टाइम प्रोग्रामेबल आप क्यों कह रहे हैं?
बापा, इसके बारे में आपके क्या कहना है? क्योंकि वोट अगर रिकॉर्ड होता है चिप के अंदर तो मेमोरी में कुछ तो राइट करने का तो वाकया होना ही चाहिए, ये तो मानते हैं। तो एक तो है कि प्रोग्राम कहाँ होता है, डेटा कहाँ होता है, क्योंकि ये डेटा के पास आप बात आ जाती है। और प्रोग्राम जो है वो बदलने के लिए अभी तक जो कहा गया था कि वन टाइम प्रोग्रामेबल है, इसका मतलब नहीं कि प्रोग्राम चेंज नहीं हो सकता। ये तो आप चिप चेंज करें, ये तो प्रोग्राम अगर चेंज करें तो उसको इरेज करके दोबारा लिखने का अगर प्रबंध होगा तो क्या इसको वन टाइम में प्रोग्रामेबल कहा जाएगा या और कोई प्रोटेक्शन इस पर लिया जा सकता है?
ये लोग ये जो बोल रहे थे उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि एक कंप्यूटर सिस्टम में कोई भी कंप्यूटर सिस्टम हो उसमें एक प्रोग्राम एरिया होता है जहाँ पे प्रोग्राम रखा जाता है और एक डेटा एरिया होता है।
बिल्कुल।
तो data area can be erased and rewritten so that is not the issue the issue is कि जो ओरिजिनल प्रोग्राम है वो रिप्लेस किया जाता किया जा सकता है कि नहीं। जो हम लोग नॉर्मल कंप्यूटर्स में जैसे वायरस या मालवेयर अटैक होता है वहाँ पे the program itself is rewritten तो इसी का जो स्टेटमेंट था इसी के मैनुअल्स में जो दिया गया है एंड वो बार बार बोलते हैं कि ये ईवीएम हैक इसलिए नहीं हो सकते दो कारणों के लिए क्योंकि ये नॉन नेटवर्क है स्टैंड यूनिट्स हैं सो नेटवर्क से अटैक नहीं हुआ सकता और दूसरा है कि वन टाइम प्रोग्रामेबल चिप है। तो उनके जो जो उनके जो स्टेटमेंट से ऐसा इम्प्रेशन आया था कि ये एक उनका कस्टम प्रोसेसर है जिसमें वो अपना कस्टम कोड डालते हैं एंड um, वो सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग के टाइम प्रोग्राम किया जा सकता है उसके बाद उसको प्रोग्राम चेंज नहीं होता है। uh, लेकिन जो um, ये आर जो रिसेंट एक RTI आया है ओ ये आपका RTI तो उस RTI का जो उनका रिस्पॉन्स है एक्चुअली रिस्पॉन्स दोनों कंपनी ने नहीं दिया ईसीआईएल ने रिस्पॉन्स नहीं दिया सिर्फ बीएल का रिस्पॉन्स आया है बट बीएल के रिस्पॉन्स में उन्होंने लिखा है कि ये चिप कस्टम चिप नहीं है बट ये एक स्टैंडर्ड चिप है एनएक्सपी बोल के
वेंकटेश का ही RTI है।
जी।
एक मल्टीनेशनल कंपनी का है। नाउ अगर आप एनएक्सपी पे के वेबसाइट में जाएंगे तो उन्होंने चिप नंबर भी दिया हुआ है। तो वो चिप एनएक्सपी के वेबसाइट में है।
प्रोडक्ट कोड दिया हुआ है।
हाँ प्रोडक्ट कोड दिया हुआ है। एंड वो चिप का जो स्पेसिफिकेशन है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। वो फ्रीली अवेलेबल है। तो उसमें it is very clear कि it is not a one time programmable chip it has उनका program resides on
EPROM,
EPROM
E2 PROM, yeah.
EPROM,
EPROM and can part of it can reside in a flash. Mm. Now, flash memory is clearly uh, reprogrammable.
yeah,
Yes. Everything like your uh, phone में जो um, जो storage होता है that is flash.
exactly.
So that is clearly uh,
So the chip has EPROM, RAM, and flash.
हाँ.
And flash, yeah.
So and but the EEPROM, uh, the fact that it is EEPROM, that stands for electrically erasable programmable
Hmm.
Yes,
read-only memory.
Yes.
yes.
So that by definition is reprogrammable.
Reprogrammable.
So um, the,
But they've also said, उन्होंने ये भी कहा है कि उस पर कुछ टैम्पर प्रूफ कुछ फीचर होता है इस चिप में।
हाँ, but see, tamper-proof feature is कि if your EEPROM is not compromised, but the let's say your flash gets compromised, then the chip has um, um, hardware features जिसमें it can detect that some parts like the flash में जो uh, uh, program है that has been uh, changed. And the the way it is done is कि they do a checksum calculation and जो EEPROM में जो checksum होता है उसके साथ compare करते हैं. But अगर if your EEPROM itself gets reprogrammed, then the tamper-proof mechanisms don't guard against that.
इस पे फिजिकल चीज भी तब इस पे इंपॉर्टेंट होता है कि फिजिकली क्या प्रोसेस है इस चिप्स को प्रोग्राम करने के लिए और इसको चेक करने के लिए।
बिल्कुल।
ये पूरी पद्धति मशीन जो बनाती है उसके यहाँ से election commission के पास कैसे जाता है, कैसे स्टोर्ड होता, कैसे लोड होता है, इन सब प्रोसेसों पर सवाल ज़रूर उठना चाहिए और इस पे विपक्ष दलों का क्या भूमिका है।
Actually, what happens is when uh, the EVMs are left from the factory, we don't know what happens because uh, as per the mandate, these machines should be transported on vehicles which fitted with GPS. So those are R- uh, RTI filed by a journalist recently and asked for the details of uh, the GPS details and you know um, the truck numbers and all. The truck numbers and all the things were uh, released, but the GPS details they said they don't have it. ECI never had it. Neither the factories. Uh, factories means BEL and ECIL, Bharat Electronics Limited and Electronic Corporation of India Limited.
दो जो कंपनी बनाती है ईवीएम,
ये बनाती है उनके पास है नहीं. That is one. Second, uh, in the last uh, election, there was a lot of uh, complaints came. People started to tweet and or in other social media platforms that EVMs were coming uh, much later to the storage. As per Election Commission guidelines, uh, any movement of EVMs just prior to the election and after election should be with police protection. And in many of these cases, police protection were nowhere there. There were videos came in the elections, uh, the EVMs, used EVMs were going on in auto rickshaws, three-wheelers and tempos and jeeps. Uh, these, these kind of things, it, it, it don't give any confidence in the process itself.
जब प्रोग्राम्स इस ईवीएम से लोड होता है तो वो एक ऐसा सवाल है, एक ऐसा समय है जहाँ पे कुछ चीज़ें की जा सकती है। तो कह रहे हैं कि जब ईवीएम में आप, क्योंकि ईवीएम तो रीयूजेबल है तो हर बार आप चीज़ें तो बदलते हैं उसमें, तो प्रोग्राम भले ही ना बदले पर आपका फ्लैश मेमोरी में आपका कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो आप बदलते हैं इस इलेक्शन के लिए। तो इस पे अब तो वीवीपैट भी आया हुआ है, उस पर भी कुछ प्रोग्राम होता है। तो इसके बारे में कौन इसको लोड करता, कब लोड करता, इसके बारे में भी आपकी RTI है और इससे क्या निकलता है?
जी देखिए, उसमें दो चीज़ें हैं। आ, सबसे पहले तो आ, खुद चुनाव आयोग का जो मैनुअल है ईवीएम और वीवीपैट के बारे में, वो स्पष्ट करता है, जो 2018 की जो लेटेस्ट एडिशन है वो स्पष्ट करता है कि पुराने ईवीएम्स में जो चिप लगते थे वो उन चिप में माइक जो प्रोग्राम लिखने की जो क्रिया होती थी वो चिप को सप्लाई करने वाली कंपनी करती थी।
लेकिन हाल के हाँ और B L B L वो केवल इनको तैयार करते हैं, लेकिन चिप्स जो हैं वो विदेश से मंगवाते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ माइक्रोचिप बनाने की क्षमता नहीं है हमारे देश में इस प्रकार की।
मतलब ECIL और BL
लेकिन जो लेटेस्ट ईवीएम के बारे में मैनुअल जो चुनाव आयोग ने पब्लिश किया है, उसमें लिखा है कि आज के तारीख में केवल ये दोनों कंपनियाँ माइक्रोचिप को भले ही बाहर से आमद करते हैं, लेकिन वो सॉफ्टवेयर उसमें जो कोडिंग जो होता है वो खुद कंपनी के अपने दायरे के अंदर होता है, अपने प्रेमिसेस के अंदर होता है। तो ये वाली बात। उसके बाद सवाल उठता है कि वाकई में जो प्रोग्राम आपने डाला है, जो अपेक्षा है कि किस प्रकार से लोगों के मतों को वो रिकॉर्ड करेगा और रिजल्ट निकालेगा, इसका ऑडिटिंग करना ज़रूरी है, यानी सॉफ्टवेयर का टेस्टिंग करना ज़रूरी है। तो इसके बारे में मेरा दूसरा RTI एप्लीकेशन था, जो पहली बार देश के सामने आपके कार्यक्रम के माध्यम से मैं रख रहा हूँ। बीईएल कंपनी ने ये नहीं बोला कि उनके सॉफ्टवेयर का जो ऑडिटिंग होता है वो कौन करता है, लेकिन ECI, electronics corporation of India ने बोला है कि हमारे जो माइक्रोचिप्स हैं जिसमें सॉफ्टवेयर लिखा जाता है, कोडिंग लिखा जाता है इस ईवीएम का, उसको ऑडिट करने वाली कंपनी जो है वो सरकारी कंपनी है, एस टी क्यू सी करके, स्टैंडर्ड टेस्टिंग क्वालिटी कंट्रोल वाले कंपनी है जो डी I T Y या तो वो कंपनी है।
लेबोरेटरीज।
तो मैंने उसके बारे में RTI डाला था और पूछा था, उस कंपनी से ही पूछा था मैंने, जो सरकारी एस टी क्यू सी है उनसे मैंने पूछा था कि आपके एक तो सॉफ्टवेयर ऑडिटिंग करने का तरीका क्या है वो बताइए, मैनुअल क्या है बताइए, किस तरह के स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स आप अपनाते हैं उसको बताइए, एक दिन में कितने आप माइक्रोचिप्स का सॉफ्टवेयर का ऑडिटिंग कर सकते हैं। ये सवाल क्यों उठा था? सवाल इसलिए उठा था कि पिछले लोकसभा के चुनाव से पहले माननीय सर्वोच्च न्यायालय में एक याचिका दायर हुई थी। दायर हो करने वाला व्यक्ति एक वकील तो थे ही, लेकिन वो RTI के कार्यकर्ता भी हैं, मुंबई में बेस्ड हैं, उनका नाम है सुनील आहिया। तो उन्होंने सूचना के अधिकार के तहत जानकारी मांगी थी दोनों election commission से, ये पूछने के लिए कि आपका सॉफ्टवेयर जो इस्तेमाल होता है माइक्रोचिप में किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, कुल मिलाकर उसकी जो लंबाई है जिसको वो कहते हैं चेकसम बोलते हैं, टोटल कितने कैरेक्टर्स उसमें लगते हैं, तो वो जानकारी उन्होंने मांगी थी। और उसी से संबंधित जानकारी जो ऑडिटिंग से कनेक्टेड है कि कौन ऑडिट करता है, कितने बार ऑडिट करता है, किस तरह से ऑडिट करता है, हर मशीन का में जो लगता हुआ माइक्रोचिप है सबका ऑडिटिंग होता है क्या केवल सैंपल बेसिस पे होता है, ये सारी जानकारी उन्होंने मांगी थी। तो election commission ने RTI के उनके याचिका को दोनों कंपनियों में रवाना कर दिया और दोनों कंपनियों ने बोला कि ये हमारी जो कमर्शियल कॉन्फिडेंस वाला मामला है, तो ट्रेड सीक्रेट है, इसको हम पब्लिक नहीं कर सकते। तो मामला गया केंद्रीय सूचना आयोग में। केंद्रीय सूचना आयोग ने उनकी दलील मानी और बोला कि बिल्कुल जो जानकारी आप ये मांगी जा रही है ये आपके मुताबिक कमर्शियल कॉन्फिडेंस वाला मामला है जो गोपनीय रखा जाना चाहिए, लेकिन हम आपको निर्देश देते हैं, और उन्होंने वो निर्देश दिया चुनाव आयोग को, इस मामले को आप एक सक्षम प्राधिकरण के सामने रखिएगा क्योंकि ये लोकहित का मामला है। लोगों की जो विश्वसनीयता है मतलब मत, ये चुनाव की प्रणाली के प्रति, चुनाव की पद्धति के प्रति और इन ईवीएम्स के प्रति, उनके बारे में उनकी विश्वसनीयता और उनका जो कॉन्फिडेंस है उसको बढ़ाने के लिए ये जानकारी पब्लिक करने के लिए आप किसी पब्लिक अथॉरिटी के सामने इसको रखिएगा। मैंने उस पर भी RTI डाला चुनाव आयोग में कि क्या आपने इस प्रकार से कोई कदम उठाया है सक्षम प्राधिकरण के सामने इस मामले को रखने के लिए, तो उनका जवाब यही आया कि ये मामला विचाराधीन है। किसके सामने रखा, क्या प्रधानमंत्री जी के सामने रखा आपने, क्या खुद चुनाव आयोग के सामने रखा आपने, या राष्ट्रपति जी के सामने रखा आपने, कोई जानकारी नहीं है। फिर एस टी क्यू से मैं फिर से वही एस टी क्यू से मैं आता हूँ, तो उनसे मैंने वही उसी इसी के आधार, हाँ हुआ क्या था, तो इन, इन्होंने यही वकील ने फिर सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर किया उसी वक्त जब ये एक वीवीपैट का कंपैरिजन क्रॉस चेकिंग कर सक करना चाहिए या पाँच का करना चाहिए, फिफ्टी परसेंट का करना चाहिए करके चौबीस पार्टियों ने याचिका दायर करी थी। उसी के साथ साथ इनकी भी याचिका को जोड़ा था उन्होंने। तो हुआ ये कि सारी बातें जो राजनीति में ऐसे फंस गई, तो सर्वोच्च न्यायालय ने बोला कि जो एडवोकेट के जो RTI से संबंधित मामला जो है इसको हम हाल में नहीं लेते हैं क्योंकि चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है, इसको बाद के लिए रखते हैं।
बाद में करेंगे इलेक्शन।
तो उसको पढ़ने के बाद मैंने पूछा, सोचा कि चलिए अभी चुनाव की प्रक्रिया खत्म हो गई है मई के बाद, तो इसके बारे में जानकारी मांगी जाए। तो उसके वजह से एस टी क्यू से वो जानकारी मांगी, तो उन्होंने बोला कि ये अब हम पब्लिक नहीं कर सकते, ये जो सॉफ्टवेयर ऑडिटिंग का जो रिपोर्ट्स है ये कई हज़ारों पन्नों में रिपोर्ट्स हैं, इसको हम पब्लिक नहीं कर सकते, आप चाहे तो हैदराबाद आ सकते हैं हमारे दफ्तर में इसको देखने के लिए। अब मैं तो गया नहीं क्योंकि मैं ये मानता हूँ जानकारी मुझे मिले या ना मिले उससे मुझे कोई खास फर्क पड़ने वाला नहीं है। मैं तो अगली बार के चुनाव में भी जाऊंगा, बैलेट पेपर हो तो उस पर ठप्पा लगाऊंगा, अगर ईवीएम है तो उसको बटन दबा के मैं वापस आऊँगा। लेकिन आप देश के तकरीबन एक अरब जनता जो है जो जाके हर बार वोट करती है पाँच साल में या राज्य के विधायिकाओं के लिए, उनके सामने ये सारी जानकारी रखना ज़रूरी है।
तो पारदर्शिता का बात पर हम आ जाए आ गए।
बिल्कुल पारदर्शिता के लिए, बिल्कुल।
पापा, इतना इतने सारे चीज़ें जो है, सही बात तो यह है आम जनता को समझ में नहीं आती, क्योंकि इसके अंदर सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है, अब वीवीपैट भी आ गया है, बहुत सारी चीज़ आती है। सवाल ये है, मैं दो चीज़ आपके दो सबके सामने रखना चाहता हूँ संक्षिप्त में, कि इसकी जो तरीका है, एक तरीका हो सकता है कि अगर इलेक्शन क्लोज है तो इलेक्शन में वीवीपैट के जो दिखता है हमें, हमने क्या ठप्पा लगाया है, उसको वोट से कंपेयर किया जाए। एक तो ये होता है। दूसरा होता है कि जो प्रोसेसेस है, जो अभी बात किया, प्रोसेसेस को कैसे ट्रांसपेरेंट करें, कैसे उस पर चेक्स हो, ये दो सवाल है। तो संक्षिप्त में आपका इसके बारे में क्या विचार होगा?
नहीं, सो ये ये जो वेरियस इश्यूज उठाए हैं, ये these are serious issues and the election commission का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि एटलीस्ट इसको क्लियरली uh, इसका एक एक्सप्लेनेशन दिया जाए um, जनता के सामने।
कम से कम इलेक्ट ऑपोजिशन पार्टीज को तो दे, राजनीतिक दलों को दे जो चुनाव में खड़े होते
हाँ, या या
Let, let me, let me, let me.
हैं। या Just let him finish.
and uh, in a in a straightforward fashion, because if there is nothing to hide, then there is nothing to hide. लेकिन election commission either by nature or for some other reason has been very hesitant to uh, to open up.
उनको कहना है कि लोग बहस करेंगे क्योंकि उनके जानकारी समझ में नहीं आएगा, उनको खुद समझ में नहीं आती आधे टाइम तो, तो ये भी एक इशू है।
हाँ, ये भी एक इशू है। हाँ। And and on uh, from a technical point of uh, view, the um, at least the ये जो RTI के थ्रू से आया है, this is um, uh, it shakes the confidence on EC because a lot of us had placed the confidence based on the EC का जो manuals था assertions थे.
और assertions जो थे
Now to find out from RTI that those assertions were incorrect uh, or questionable, um, uh, then um, it then becomes incumbent on the EC to open a lot of this technical information out.
और questionable,
So uh, just because ये information को आप public domain में रखते हैं doesn't mean कि everybody will have access to hack the EVMs, but it will raise the confidence of the people on the process.
in fact hackability and transparency are two completely
Different
Yeah, yeah,
different things, अलग अलग चीज़ें हैं।
things, yes, yes,
right.
और ये समझ, समझ कैसे हमने किया है, कोर्ट को अगर ओपन भी कर देंगे उससे हैकेबिलिटी बढ़ता नहीं है, <laughs> क्योंकि इसका उल्टा होता है, जब आप कोड नहीं जानते हैं तब सवाल ज़्यादा होता है और आपकी गलतियां अगर है तो वो छिपी रहती है।
बिल्कुल।
But apart from that, is there anything else you would say regarding, for instance, what, when and how should be the ballots matched? क्योंकि एक तो है कि अभी तक कानूनन हमारा बैलेट पेपर जब बदला ईवीएम के तहत, तो बैलेट हमारा क्या है, ये भी एक सवाल है। क्या हम कह सकते हैं कि बैलेट पेपर, बैलेट जिसको मानते हैं, वो एक्चुअली आपका वीवीपैट स्लिप है, और इसीलिए एज ए कैंडिडेट हमारा ये अधिकार बनता है, अगर इलेक्शन क्लोज है और उसका एक फासला कितना होना चाहिए ये भी निर्णय की जाती है, तो इतना अगर फासला है तो हमारा अधिकार बनता है मैच कराइए। ईवीएम, आपके जो ईवीएम है वो सिर्फ काउंटिंग मशीन है, एक्चुअली बैलेट वो कंटेन नहीं करता। क्या ये सवाल आनी चाहिए?
हाँ, एब्सोल्युटली. एंड अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज में देखेंगे, यूएस में देखेंगे फॉर एग्जांपल, अगर if the difference between the two candidates is within 1% or, or something or some such number, then automatic recount होता है. In our case, the automatic recount would mean automatic VVPAT, uh, 100% um, tallying of the VVPAT.
See, in, in our case in India, that, that area of the law is very vague. For example,
तो वही मैंने कहा कि एक्चुअली हमारा बैलेट क्या है, जब हम ईवीएम पे गए, जो
Hmm.
yeah,
मॉडिफिकेशन हुआ, ये इस रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में क्लियर नहीं है।
clear, Very vague.
This is this is the problem. I will not say vague because it has not been written at all in this particular case.
Ji ji.
Earlier ballot को बारे में क्लैरिटी थी, आपने कागज़ का ठप्पा लगाए, ये आपका बैलेट है। अगर आपको अब एक कागज़ भी है, इलेक्ट्रॉनिक आपका सिग्नेचर एक तरह से कह सकते हैं मशीन के अंदर है किसको आपने वोट दिया है। Now either we say there are two ballots and then we have a problem, और आप कहें कि लीगली बैलेट आपका कागज़ है।
Yes.
अभी इसी का मानना ये है, उनका पोजीशन है कि इलेक्ट्रॉनिक जो अंदर वो सिग्नेचर है आपका ठप्पे का, वो एक्चुअली बैलेट है।
That number is what you're pressing, saved.
The electronic version of that number is the ballot,
No, number, ballot, yeah.
जी बिल्कुल।
not the, the obviously
Yeah, yeah, of
इस
not the
course,
इसमें
anything else.
yeah.
एक बहुत छोटी एक बात मैं जोड़ जोड़ना चाहूँगा जो आपको और हमें तो पता है, लेकिन देश की जो वोट डालने वाली जनता को शायद पता ना हो। मैंने कई सारे जो काउंटिंग ऑफिसर्स होते हैं जो मतगणना के दिन वहाँ पे तैनात होते हैं काम करने के लिए, उनसे मैंने पूछा और ये पता किया, और बहुत ही अ, अ, ये अजीब बात यह है कि जो वीवीपैट मशीन्स होते हैं ना, पाँच वीवीपैट मशीन्स जो ड्रॉ ऑफ लॉट्स के तहत जो चुने जाते हैं टैली करने के लिए, उनके अलावा बाकी वीवीपैट्स मतगणना कक्ष में आते तक नहीं हैं, स्ट्रांग रूम में रखे जाते हैं। यानी लोगों ने जिस आ, मशीन को दबाकर अपना तसल्ली करके प्रिंट देखा कि हाँ बिल्कुल हमने जिसको वोट दिया था वो यहाँ पे प्रिंट हुआ है, उनको काउंट तक नहीं किया जाता। तो ये कि आप, आपके बात बिल्कुल सही है। तो ये बैलेट का काउंटिंग कहाँ हुआ है?
Count तो दूर की बात है, काउंटिंग स्टेशन तक आता ही नहीं है।
आते नहीं है ये, केवल पाँच मशीन वीवीपैट्स आते हैं।
तो क्योंकि वही सुप्रीम कोर्ट का राय था पाँच मशीन की काउंटिंग हो, तो इसीलिए final proof is really the paper ballot and in this case it's a VVPAT slip.
जी, कम से कम गिनिए तो सही। सही बात,
तो ये हमारी डिमांड की तरह हमारी होनी चाहिए कि in case of doubt the VVPAT slip should always be counted and that should be considered as a final tally. हम इस इस चर्चा को अभी आगे भी जारी रखेंगे क्योंकि ये सवाल मेरे ख्याल से यहाँ ख़त्म नहीं होने वाला है, बार बार आने वाला है। पर सवाल ज़रूर ये है कि जनवाद अगर हमारे इलेक्शन के ज़रिए कायम रहती है तो उस प्रक्रिया की पारदर्शिता होनी चाहिए और election commission की जिम्मेदारी है ना कि सिर्फ इलेक्शन को चलाना, पर उसकी उसके प्रति लोगों की कॉन्फिडेंस बढ़ाना। इनको लेके ऑपोजिशन पार्टीज का कॉन्फिडेंस भी उनको ज़रूरी है कि उसको बरकरार रखने के लिए वहाँ पर पारदर्शिता वो बरताएँ। और यही सवाल आज की चर्चा में है, यही सवाल बाहर भी आ रही है। और क्योंकि election commission इस सवाल के सही जवाब या सही पारदर्शिता नहीं दिखा रही है, तो पेपर बैलेट पे वापस जाने की मांग भी आ रही है। हम इस चर्चा को आगे भी जारी रखेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक।